नमस्कार आदाब सच्रियकाल कैसे हैं आप दोस्तों मैं हूं डॉक्टर परमजीद आप देख रहे हैं डॉक्टर एजुकेशन और आज हम बात करेंगे सौय के बारे में जी हाँ एक बहुत हाई प्रोटीन वेजिटेरियन सोर्स है पर इसके साथ बहुत सारे भिन भिन प्रक सौय या बीन जो है वह आप लोग यूमन जो है 5000 साल से खा रहे हैं इसके अंदर बहुत ही बढ़िया मात्रा में खाय प्रोटीन होता है जो के जो क्वालिटी बोलते कई बार वह इस इक्वल तो दाट आफ दी आनिमल प्रोटीन अच्छी क्वालिटी का प्रोटीन होता है इस अमाइनो अच्छा होता है इसका मतलब यह है कि अगर आप केवल केवल सोया खाके भी अपना प्रोटीन क्वेट करेंगे तो भी आपकी बोडी के लिए सफिशेंट होगा तो सोया बीन को जो है एशिया के अंदर 1950 से बहुत लंबे समय से कल्टीवेट किया जा रहा है प आपके डाइटरी सप्लिमेंट में भी डाला जाता है सोय सप्लिमेंट के अंदर सोया प्रोटीन आईसो फ्लेवोन जो के तरीके से फीमेल एस्टोजन के जैसे होर्मोन होते हैं उस वह भी आप कई बात देखेंगे मगर यह बहुत माइल्ड होता आपकी वाडी में किसी प् मेनोपॉजल सिम्टम्स, बोन हेल्थ, मेमरी, हाई ब्लेड प्रेशर, हाई कोलेस्टरॉल के लिए भी प्रमोट किये जाते हैं कि अच्छे हैं ऐसा अगर इफेक्ट देखें इन चीजों का तो बहुत मिनिमल होता है तो एक सच कोई मेजर इफेक्ट ट्रीटमेंट परपस स नहीं हो सकता, but yes, it is good to take protein sources regularly, so health benefit में क्या कोई सोया आपका कोलेस्टरॉल कम कर पाएगा, कुछ researches में देखते हैं कि हाँ, सोया बीन से regular protein खाने से सोया बीन में थोड़ा fiber supplements, fiber भी है, तो उससे थोड़ा कोलेस्टरॉल कम हो सकता है, but that depends आपकी बाकी lifestyle के, एक तरफ से सोया, बाहर का junk food खारें, तो कुछ नहीं होने वाले exercise नहीं कर रहें, तो कुछ नहीं हो कि healthy lifestyle plus soya might help, right, same way अगर FDA की बात करें, तो 25 grams per day of soya bean आपके heart disease के risk भी कम कर सकता है, ऐसा हमारे FDA में बताया आपको बहुत अच्छी बात है, और soya bean जो है, उसके अंदर polyunsaturated fatty acids, fiber, minerals, vitamins, low saturated fat contents अच्छे हैं, isoflavones जो के हमने बताया, वो hormone related cancers, breast cancer जैसे cancers को भी help करता है, और एक अच्छी मातरा में अगर आप soya खाते हैं, तो आपके females में ovarian cancer, breast cancer के risk भी कम होते हैं, तो soya bean खाना है healthy है, females के लिए बहुत अच्छा है, और males के लिए भी, females में या कह लीजिए, जिन उनके बाद की उमर में अगर वो soya खाते हैं, तब cancer prevent होगा की नहीं होगा, नहीं कहा सकते हैं, उसका research अभी चल रहा है, और soya जो है आपको tofu में, soya milk में, endomene में, इसमें भी आपको processed food में मिल जाएगा, soy protein isolates भी available है, उसके snacks भी available है, और उसी के बने हुए imitation meat products भी market में बह दे सकते हैं, processed food थोड़ा कम खाएं तो जाद अच्छा होगा, soy supplements के अंदर जो isoflavones होते हैं, वो भी cancer को prevent या कम करने में help करते हैं, उसी प्रकार के जो उने बताएं, female cancers, breast और cervical cancer, उसी के अलावा, post-menopausal symptoms या menopausal symptoms जो आते हैं, hot flashes, उसमें भी कई बार वो effective होते हैं, लेकि बहुत सारे अलग-अलग products में मिलता है, जैसे के soya floor, whole soya bean, temp, tofu, soya milk, इन सभी में अच्छी quantity में soya bean, आपको soy products मिलेगा, to find आप जरूर इसके जो भी आप product लेते हैं, उसके nutrition label को जरूर पढ़िएगा, कि उसके अंदर soy है, soy isolate है, और protein content उसका अच्छा high होना चाहिए, अग कोई logic नहीं है, उसको लेने का, उससे अच्छा आप simple soya bean की, आप soya granules या soya chunks भी खा सकते हैं, so, soya isoflavonoids, जाधतर लोगों चीजों में आपको मिल जाएगा, soya के अंदर side effects है की नहीं, सबसे पहला side effect जो बहुत ही simple है, वो है allergy, अगर आपको soya से allergy है, तो allergic reactions आने के risk होते हैं, और उसके अलावा stomach upset होने का risk होता है, पेट में ठोड़ा बहुत constipation diarrhea होने का, और कुछ लोग जिनके अंदर already बहुत ही कम मातरा में अगर वो iodine लेते हैं, iodine की deficiency है, तो soy एक goitrogen जैसा act करता है, ये goitrogen वो इस प्रकार के foods हैं, कि अगर आपका thyroid होने वाला है, तो इसक goitrogenic effect जो होता है, ये कच्चे soy में होता है, अगर आप उस तरीके के goitrogen, उसमें soy आता है, उसमें पता गोबी, broccoli, इस परकार के cruciferous vegetables आते हैं, इनको अगर आप बढ़िया से पका लेंगे, अच्छे से पका लेंगे, तो goitrogenic property उसकी खतम हो जाती है, तो soy लेने से, कच्चा soy लेने से दिक्कत हो सकती है, तो वो ना खाए, और iodine की कमी ना हो, इसलिए iodized नमक का इस्नमाल करें, चाहे हो कोई भी नमक हो, और side effects में ऐसे कोई evidence नहीं है, कि इसके वज़े से cancer होता है, या इसके वज़े से कोई और बिमारी होती है, और क्या ये किसी प्रकार से, किसी भ करना चाहिए, इसलिए बच्चों के केस में बहुत जादा मातरा में सोया नहीं दिया जाता, लेकिन आप मानेंगे, छोटे बच्चों के केस में भी आपके जो बच्चों के foods होते हैं, जो preparation, उनमें भी कई बार सोया ही अविले, प्रोटीन का source बनता है, बच्चों के पर डे सोया लेंगे, तो बहुत अच्छा रहेगा, पचास ग्राम पर डे सोया भी ले सकते हैं, और मैक्सिमम सो ग्राम तक आप बिना जिजक के ले सकते हैं, 60 ग्राम सोया पर डे का एवरेज कई सारे देशों में, एशियन देशों में कई जगा खाया जाता है, पर याद रखी सेफ है, 100-200 ग्राम तक भी आप ले सकते हैं, सो बड़ी आराम से आपको 60 ग्राम पचास ग्राम तक आपको प्रोटीन दे देगा, 100 ग्राम, तो सोया देखा, जैसे मैंने कहा था, इंफेंट फॉर्मूला में भी अवेलेबल है, जो बच्चों में यूस किया जाता है, उन बच्चों में जिनमें दूद की अलर्जी हो, और उसमें कोई भी किसी भी प्रकार का साइड इफेक्ट नहीं होता, लेकिन आइसोलेटिड सॉय प्रोटीन होता है, वो नहीं रेकमेंट किया जाता, विकास प्रोटीन बहुत हाइ मातरा में बच्चों के अंदर उतना भ यह चीजें एक अच्छी एवरेज मात्रा में इंकलूड करें अपने डॉक्टर से अपने पीडियाटेशन से अब बात कर सकते हैं इन प्रकार के प्रोडक्स लेने के लिए अगर आप किसी प्रकार का सप्लिमेंट लेना चाहते हैं बट रेगुलर बेसिस पे घर पे 25 से 50 ग् खाने में कोई दिक्कर नहीं है याद रखें पचास ग्राम व्याबीन इतो 25 ग्राम पर डे हो गया आप तो रेगुलर खा सकते हैं कोई दिक्कर नहीं तो प्लीज शेयर दिस वीडियो ताकि जिन लोगों को डर लगता है स्वयाबीन से ना लगे and it is very safe you can eat it no problems I hope this video helps please share this video to consult me you can what's up on this number thank you